Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए ढेर सारी किचन टिप्स लेकर। आज की हमारी टिप्स ना बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर जो मेरी फर्स्ट टिप है ना वो है विम के डब्बे को लेकर। क्या आपने कभी गेट पर ताले की जगह विम के डब्बे का इस्तेमाल किया है? नहीं किया तो आज ज़रूर कीजिएगा। मैं जिस तरीके से इसका इस्तेमाल करती हूँ ना, उसके बाद आपको ताले खरीदने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और आपका गेट और ताला मतलब सारी जगह बिल्कुल सेफ़ हो जाएगी। आपने करना क्या है, जैसे कि यहाँ पर हमने अंदर की तरफ निशान लगाया है ना, अगर आपको अंदर की तरफ कंफर्टेबल लगता है तो आप अंदर की तरफ निशान लगा लीजिए, या फिर आप इसके बैक साइड पर भी निशान लगा सकते हैं। जैसे निशान मैं लगा रही हूँ ऐसे ही आपको निशान लगाना है और जिस तरह से हमने इसको निशान लगाकर कट किया है उसी तरीके से आपको कट करना है। इससे होगा क्या, वो आपको देखने वाली चीज़ है और आपको पसंद भी बहुत आएगी, क्योंकि ये जो चीज़ है ना मैं बना रही हूँ वो सबके घर में इस तरह के विम के डब्बे पड़े रहते हैं, बेकार समझकर हम इन्हें फेंक देते हैं। तो क्योंकि हमारे घर में विम तो हर महीने इस्तेमाल होता है और हर बार हम कंटेनर ख़रीद के लाते हैं, जिससे कि ये कंटेनर हमारे ज़्यादा यूज़ में नहीं आ पाते हैं। लेकिन आज के बाद ना आप इस तरीके से मैं जो बनाने वाली हूँ ना, आप हमेशा अपने घर में एक दो ज़रूर बना कर रखेंगे। जितने भी घर में आपके गेट हैं उतने आप इस तरह से डब्बे कट करके रख लीजिए। इससे क्या होगा आपको मैं बताऊंगी आगे, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगे तो अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ना ये सबके साथ होती है और स्पेशली इस टाइम पर ये जो मौसम चल रहा है ना इस टाइम पर तो इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो देखिए हमने इसे इस तरीके से कट लगा लिया और चलिए अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कहाँ पर करना है वो भी देख लेते हैं। तो मैं लेकर आ गई हूँ इसको अपने मेन गेट के पास। जैसे कि आपने देखा होगा हम लोग रात के टाइम या सुबह मतलब कहीं बाहर जाते हैं तो मेन गेट पर ताला तो हमेशा ही लगाते हैं, लेकिन आज के बाद ना ताला लगाने से पहले आपने जो भी ये विम के डब्बे कट किया है ना, पहले उस विम के डब्बे को खोलिए और जहाँ से आपने इसको कट किया है उसे यहाँ पर अपना जहाँ पर ताले वाला पार्ट होता है ना वहाँ पर इसे इस तरह से लगा दीजिए। ठीक है, अच्छे से लगाने के बाद में अब आपको इसके अंदर ताला लगाना है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपके ताले ना बरसात के टाइम में बारिश की वजह से जंग लग जाती है, इनके इनमें ना बहुत ज़्यादा मतलब गंदगी भर जाती है, जिसके वजह से हमारे जो ताले ख़राब हो जाते हैं। फिर वो बरसात हो या फिर आंधी हो, कुछ भी हो, इसमें ना आपका ताला एकदम सेफ रहेगा, ना तो ताले में पानी जाएगा और ना ही आपका ताला ख़राब होगा। तो देख सकते हैं इसमें ईजिली बड़े साइज़ का ताला आ जाता है। और अगर आपके पास में और बड़े साइज़ का है तो आप थोड़ा सा कोई और कंटेनर ले लीजिए प्लास्टिक के, हमारे पास ऐसे कंटेनर बहुत पड़े रहते हैं। तो और उसके बाद आप इसमें कैप लगा दीजिए, तो इसके अंदर ना तो बिल्कुल पानी जाएगा ना ओस जाएगी, कोई चीज़ नहीं जाएगी, जिससे कि ये हमारा ताला सालों साल ख़राब नहीं होगा। और देखने वाले भी अचंभव करेंगे कि ये चीज़ है क्या, आपने आखिर इसे किस तरीके से इसमें सेट किया है। तो है ना कमाल की टिप। अगर आपको मेरी टिप अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये टिप ना हर घर में ज़रूरत होती है इसकी और डेली लाइफ में हमको ज़रूरत होती है, क्योंकि ऐसा नहीं है बरसात में ही हमारे तालों में जंग लगती है। आपने देखा होगा विंटर्स में ना इतनी ज़्यादा ओस गिरती है, इतनी ज़्यादा बर्फ़ जैसी गिरती है, जिसकी वजह से ना हमारे तालों में जंग लग जाती है। तो ये प्रॉब्लम ना हो उसके लिए आपको ये टिप ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको 110% पसंद आएगी। और इसको यूज़ करना और इसको निकालना खोलना सब कुछ बहुत आसान है। ईज़िली आप इसका कैप हटाइए और ताला अपना खोल दीजिए, बहुत ईज़िली खुल जाता है। और उसके बाद आप कंटेनर को हटाकर अपने ताले को रख दीजिए। जब आपको इस्तेमाल करना हो आप फिर से कर लीजिए। तो है ना कमाल का आइडिया। तो चलिए ऐसा ही बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट टिप के लिए यहाँ पर हमने लिए हैं कॉम्ब। तो देखिए ऐसे सिमिलर से कॉम्ब्स ना हमारे पास भी हो जाते हैं और कई बार जब भी हम बाहर जाते हैं ना तो शादी में जाएं या फिर कहीं पर भी जाएं तो आपने देखा होगा सिमिलर से कॉम्ब सबके पास होते हैं। तो आप जब भी कभी बाहर जा रहे हैं या फिर शादी पार्टी में जा रही हैं तो क्या होता है लेडीज़ ने एक दूसरे के साथ कॉम्ब शेयर करने लगती हैं। शेयर करते करते ना हमारे कॉम्ब मिक्स हो जाते हैं। तो उसके लिए मैं सिंपल सी टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप ना अपने कोम पर कुछ नेल पेंट से ना डिज़ाइन ड्रॉ कर लीजिए, जिससे कि आपको अपने कोम की मतलब पहचान रहे कि यह आपका कोम है। वैसे तो कोम कभी किसी के साथ शेयर नहीं करने चाहिए, लेकिन बहुत सी लेडीज़ होती हैं जो नहीं मानती हैं और आप हर किसी से मना भी नहीं कर सकते हो क्योंकि फिर बुरा लग जाता है। तो उसके लिए आप ना हमेशा ये कीजिए कि आप अपने जो कोम है उस पर किसी भी तरह से कोई भी डिज़ाइन ड्रॉ कर लीजिए, जिससे कि आपको पता चल जाए कि ये आपका कोम है। और अगर आपका कोम किसी ने इस्तेमाल कर भी लिया है तो आप उसे ईज़िली फिर वॉश कर सकें और आप अपना कोम खोने से बचा सकें। तो ये छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की है। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो है बच्चों से रिलेटेड। जैसे क्या होता है, हम लोग बच्चों के लंच में कभी-कभी इस तरह मतलब जवे वगैरह रख देते हैं या फिर मैक्रोनी, पास्ता, कुछ भी ऐसी चीज़ रखते हैं जिसके साथ हमें बच्चों को चम्मच देनी होती है। तो हम क्या करते हैं, मैक्सिमम तो लेडीज़ क्या करती हैं, इसी कंटेनर में ही जो सब इसमें बच्चों का लंच पैक किया है उसी में चम्मच को डाल देती हैं। लेकिन उससे क्या होता है, चम्मच ना पूरी गंदी हो जाती है, जिससे बच्चे खा नहीं पाते हैं और उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है इस तरह से खाने में। फिर कुछ लेडीज़ क्या करती हैं कि आ, मतलब लंच बॉक्स बंद किया और इसके ऊपर चम्मच रखी और उस पर रबर बैंड लगा दिया, जिससे कि जो चम्मच है वो सिक्योर रहेगी। माना ये चम्मच सिक्योर रहेगी, लेकिन अब इसे आप बैग में डालेंगे तो बैग में गंदगी लगी रहती है, बैग आप डेली क्लीन नहीं करते, तो उस टाइम पे ना हमारी चम्मच भी गंदी हो जाती है। तो आप छोटा सा काम कीजिए, इस चम्मच को फॉइल पेपर से या फिर किसी न्यूज़पेपर से कवर करके उसके बाद आप अपने जो लंच बॉक्स में रबड़ फिक्स किया उसमें आप रख दीजिए। इस तरह से जब आप रखेंगे ना तो आपके जो चम्मच है वो भी गंदी नहीं होगी और जो लंच बॉक्स है वो भी जो मतलब चम्मच से मिक्स नहीं होगा।
तो नेक्स्ट टिप है मेरी, इस तरह जो भी कोई दुपट्टा वगैरह हो या फिर आपके पास कोई साड़ी हो तो दुपट्टे की बराबर लेंथ में कट कर लीजिए। तो मेरा ये बहुत प्यारा सा दुपट्टा है, इसका प्रिंट काफ़ी सुंदर है और इसका जो सूट है ना वो फट चुका है। तो दुपट्टे का मैंने सोचा कोई ना कोई reuse करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास ना कितनी भी अलमारियाँ हों, कुछ भी हो, लेकिन स्पेस कम पड़ जाता है। फिर चाहे बच्चों की बुक्स रखने की ज़रूरत पड़ जाए या फिर हमारे कपड़े रखने की ज़रूरत पड़ जाए। तो उसके लिए मैं आपके लिए ना एक बहुत छोटा सा बिना सिलाई मशीन के, बिना कुछ काटे पीटे कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सी एक नॉट लगानी है और उसके बाद में आपने एक अपनी अलमीरा जैसी बनाकर तैयार कर लेंगे, जिसमें कि आप अपने बच्चों की या तो बुक्स भी रख सकते हैं, चाहे तो आप इसमें कपड़े भी रख सकते हैं, जो चाहे आप वो रख सकते हैं। तो उसके लिए देखिए, पहले आपको जो दुपट्टे का खुला हुआ पार्ट होता है ना, वहाँ पर कुछ इस तरीके से प्लेट्स बनाकर और नीचे की तरफ पूरे उसको मतलब सिक्योर कर लेना है कि ये आड़ा टेढ़ा ना रहे, बिल्कुल इक्वल रह जाए। उसके बाद में जहाँ से ओपन वाला पार्ट है, जहाँ पर हमने प्लेट्स लगाई हैं, वहाँ पर एक नॉट लगा लीजिए। बस आपको एक नॉट लगानी है, इतने में ही आपका जो दुपट्टे से अलमीरा है ना वो बनकर तैयार हो जाएगी। अब आपका कुछ भी नहीं करना है, आपके पास कोई भी प्लास्टिक की मतलब ट्रे पड़ी हो या कोई कार्डबोर्ड का टुकड़ा पड़ा हो, उसको आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारा एक छोटा मोटा सा जुगाड़ बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो भी आपको दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं आप, इसे हमने किसी भी आप हुक में टांग सकते हैं और उसके बाद आपके पास मतलब जो भी प्लास्टिक की ट्रे वगैरह हो या फिर कार्डबोर्ड हो, जैसा कि मैंने बताया आपको, मेरे पास इस तरह ना एक ट्रे है जिसका पूरा प्रिंट जो है वो ख़राब हो गया है। तो अब ये ना ट्रे सर्व करने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो बस इसी से हम अपनी जो अलमीरा है या फिर कहें तो वार्डरोब टाइप में हमने बनाकर तैयार कर लिया। आप इसे ना इस तरीके से दुपट्टे में अंदर सेट कर सकते हैं। अब इसमें आप अपनी चाहे बच्चों की बुक्स रख लीजिए या फिर कपड़े रख लीजिए। तो मैं यहाँ पर पहले बच्चों की बुक्स रखकर आपको दिखा रही हूँ और कितना भी आप इसमें रख लेंगे ना उतना ही स्पेस इसमें कम नहीं पड़ता है, बिल्कुल भी कम नहीं पड़ता है। इसमें बहुत सारी बुक्स भी आ जाती हैं, बहुत सारे कपड़े भी आ जाते हैं। तो ये छोटा सा जुगाड़ है, I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा, क्योंकि अगर आप चाहें ना तो इसे आप अपने कमरे में या फिर एज ए लॉन्ड्री बैग भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे आप अपने बाथरूम में हैंग कर दीजिए इसे, या फिर आपकी मतलब कहीं पे भी ओपन एरिया है, अगर आपको दिख रहा है आपके घर में जगह नहीं है कपड़े रखने की या बुक्स रखने की, तो बच्चों के टेबल के आसपास भी कर सकते हो। तो देखिए इसमें कितने सारे ढेर सारे कपड़े भी आ गए हैं और इसमें रखने के बाद ना आप अपने कपड़ों को ढक भी सकते हैं, इसमें बिल्कुल भी डस्ट वगैरह नहीं लगती और देखने में भी बिल्कुल मैसी नहीं लगता है। तो ये छोटा सा जुगाड़ है, I hope आपको सारी टिप्स पसंद आई होंगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा सबसे ज़्यादा कौन सा आइडिया पसंद आया है। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।